Hey everyone, welcome to coding sense. और इस वीडियो में हम अवेट कीवर्ड के बारे में थोड़ा और जानेंगे। बेसिकली इंटरव्यू क्वेश्चंस में थोड़े बहुत ऐसे पूछे जाते हैं क्वेश्चंस देके, दो तीन फंक्शंस देके उसके अंदर async await और फिर उसका कैसे कॉल हो रहा है, उसकी एग्जीक्यूशन फ्लो ऑफ कंट्रोल क्या रहेगी, ये पूछते हैं। तो एक बार हम देखते हैं अवेट कीवर्ड क्या क्या कर सकता है। ऐसा हम समझिए कि जो अवेट कीवर्ड है बेसिकली वो असिंक्रोनस है, बाकी जो सारी चीज़ें सिंक्रोनस है। इस वीडियो में हम ये समझते हैं पहले, ठीक है। ये हम समझ के चलते हैं अभी के लिए कि अवेट कीवर्ड असिंक्रोनस है, इसके सिवा रेस्ट आर सिंक्रोनस, ठीक है। अभी देखिए बेसिकली एक मैं फंक्शन बना रहा, नॉर्मल फंक्शन है, इसका नाम मैं मेन दे रहा जल्दी से, और ये कुछ नहीं, ये रिटर्न करता है न्यू प्रॉमिस, ठीक है। तो बेसिकली आपको पता है कि न्यू प्रॉमिस के अंदर हम जब क्रिएट करते हैं तो एक पैरामीटर फंक्शन पास करते हैं जो एग्जीक्यूटर फंक्शन होता है, और इस, इस फंक्शन के अंदर अपने को रिजॉल्व या रिजेक्ट पास करना पड़ता है, ठीक है। बेसिकली आप इसको डायरेक्टली भी कॉल कर सकते हैं, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि प्रॉमिस डॉट रिजॉल्व, राइट, और प्रॉमिस डॉट रिजेक्ट। बेसिकली ये दोनों एक, अ, जो चीज़ है हम इसको कॉल कर रहे हैं। रिजॉल्व अगर आप कॉल करते हैं तो रिजॉल्व कर रहे हैं डायरेक्टली, रिजेक्ट कर रहे हैं तो इस मेथड को कॉल करते हैं। बेसिकली ये दोनों जो पैरामीटर मिल रही है फंक्शन है, हमें पता है ऑलरेडी, है ना। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, रिजॉल्व करते हैं सिंपल सा, बस हमें फ्लो समझते हैं, ठीक है। रिजॉल्व करते हैं और लेट्स से यहाँ पे कुछ अभी के लिए रिजॉल्व नहीं करते, और एक काम करते हैं, एक फंक्शन बनाते हैं डमी फंक्शन, ठीक है, डमी फंक्शन, और ये मेरा नॉर्मल फंक्शन रहेगा। अब सिर्फ मैं क्या करूँगा ना कि इसके आगे async लगाऊंगा, ठीक है। तो मैंने लगाया async। अब क्या होगा कि अगर async लगाता हूँ और डमी फंक्शन कॉल करूँगा तो बेसिकली मुझे क्या देखने को मिलेगा, लेट्स से मैंने आउटपुट यहाँ स्टोर किया और मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग आउटपुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो नॉर्मली हमें पता है कि यहाँ प्रॉमिस मिलेगी, लेकिन हमें आउटपुट नहीं करना, जस्ट हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे क्या आता है, ठीक है। अब यहाँ पे कैसा है कि, अ, नॉर्मली डमी के अंदर मुझे क्या करना है कि ये हमारा मेन क्या प्रॉमिस है, राइट। अगर मैं मेन कॉल करूँगा तो देन ब्लॉक और कैच ब्लॉक दिखेगी, राइट। यानी कि मेन क्या रिटर्न कर रहा है, एक नया प्रॉमिस क्रिएट करके दे रहा है जो रिजॉल्व हो रही है, और अभी के लिए हम इसके अंदर कुछ नहीं रख रहे हैं। तो अभी कैसा करना हमें, एक मान लीजिए कि इस डमी फंक्शन के अंदर अगर मैं कंसोल डेटा करता हूँ और मैं क्या करूँगा, अब इसके अंदर अवेट कीवर्ड यूज़ कर सकता हूँ, और अवेट कीवर्ड किसके आगे यूज़ करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लेट्स से यूज़ करते हैं मेन के अंदर जो अपनी प्रॉमिस रिटर्न कर रही है, यानी कि ये प्रॉमिस के लिए वेट करेगा और नीचे जाएगा। अब ये नॉर्मल है, राइट, नॉर्मल है, राइट। अब इसका फ्लो ऑफ कंट्रोल देखते हैं कैसे काम करता है। अगर मैं वन प्रिंट करूँ, राइट, नॉर्मल, इसके बाद हम क्या करेंगे, डमी के अंदर जाएंगे। यहाँ पे हम क्या करते हैं, console dot log two print करते हैं, यहाँ पे हम डेटा प्रिंट करते हैं, ठीक है, नॉर्मल है, कोई अलग चीज़ नहीं है। अब राइट, अब मेन के अंदर जाते हैं, मेन यहाँ पे है और हम क्या कर रहे हैं, console dot log three print कर रहे हैं, राइट। और इसके बाद जस्ट इस कंसोल डॉट लॉग के अंदर थ्री ना प्रिंट करके हम एक काम करते हैं, इसके अंदर जाते हैं और यहाँ हम थ्री प्रिंट करते हैं और जस्ट इसके नीचे यहाँ पे फोर, ये फोर रिजॉल्व करेगा और इसके नीचे फाइव, ठीक है, क्लियर है सब चीज़। और लास्ट में हम क्या सिक्स करेंगे, नॉर्मली है, राइट, इसमें कोई चेंज ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। तो अगर मैं थोड़ा छो-, थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि ये दिखेगा। अब अगर हम इसको देखेंगे ध्यान से तो हमें दिखेगी एक फंक्शन नॉर्मल, एक फंक्शन यहाँ पे, और हम यहाँ पे कॉल कर रहे हैं। अब इसका फ्लो समझते हैं। अब देखिए क्या मिल रहा है ध्यान से, one two three five six four, right. So one two three मिला, फाइव सिक्स फोर मिला। ये ऐसा क्यों चला? पहले वन तो चलेगा, राइट। बेसिकली हम क्या फॉलो करते हैं, non blocking, right. Single threaded plus non blocking अपना JavaScript है, single threaded plus non blocking, right. JavaScript अपना ऐसे ही काम करता है, यानी कि सिंक्रोनस जाएगा और कुछ ब्लॉक होगा तो उसको फ्यूचर में एग्जीक्यूट करेगा। अब यहाँ पे वन, वन आया सही में, उसके बाद डमी में गए हम, राइट। डमी में गए तो हमें क्या मिला, टू, राइट। फिर अवेट चला, अवेट किसके लिए रुकेगा, मेन के लिए। मेन क्या, प्रॉमिस, राइट। तो मेन के अंदर गया और ये रिटर्न हुआ यहाँ से। तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पर, नॉर्मली क्या हो रहा है यहाँ पर कि कंसोल डॉट लॉग थ्री चलेगा, तो यहाँ पे थ्री चला इसके अंदर, राइट। फिर क्या रिजॉल्व हुआ, उसके बाद रिजॉल्व फोर हुआ था लेकिन अपने को फाइव मिला, यानी कि इसका रिजल्ट क्या आएगा, फ्यूचर में आएगा, राइट। इवन तो हम यहाँ पे कोई टाइम नहीं ले रहे, लेकिन इसका रिजल्ट किसमें आएगा, फ्यूचर में। सो फ्यूचर में फोर आएगा। अब हम गए आगे, राइट, इसको फ्यूचर में रखते हैं, इसको आगे गए फाइव, तो अपने को क्या प्रिंट किया, फाइव, राइट। अब यहाँ तक काम ख़त्म। अब इसका जेस भैया इस पर बाद में काम करेंगे, ठीक है, इवेंट लूप संभाल रहे हैं अभी इसको। अब यहाँ से हम बाहर निकलेंगे, राइट। तो मेन किसने कॉल किया था यहाँ पे, ठीक है। अब इसके नीचे हम नहीं जाएंगे, क्यों? क्योंकि फोर आने के बाद हम जो रिजल्ट है तो ही नीचे जाएगा, तो इसका वेट करेगा। अब जब ये फोर रिजॉल्व होगा तो ही यहाँ पे फ्लो आएगा, नहीं तो ये काम नहीं करेगा, है ना। अब कंसोल डॉट लॉग जो है जस्ट ये हमारा क्या रिटर्न करता, फोर, इसीलिए फाइव के बाद, ठीक है, फाइव के बाद क्या प्रिंट हुआ आप अगर देखेंगे तो सिक्स हुआ, क्योंकि ये सिक्स है, इसके नीचे नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि यह सिंक्रोनस है, राइट। सो बेसिकली ये असिंक, क्यों? क्योंकि हमने अवेट कीवर्ड यूज़ किया, इसीलिए ये सिंक है, यानी कि अब इसके नीचे का रिजल्ट सब बाद में आने वाला है, इसीलिए यहाँ से लौट जाएंगे। तो बेसिकली इसके अंदर जो प्रिंट किए थे लास्ट हम फाइव किए थे और उसके बाद सिक्स में आए, राइट। सो ये क्लियर है। इससे हमें क्या समझ में आया कि असिंक यहाँ पे कैसा काम कर रहा है, असिंक्रोनस, सॉरी अवेट कैसा काम कर रहा है, असिंक्रोनस, राइट।
सो ये क्लियर है, वन डमी के अंदर गया, टू प्रिंट किया क्योंकि ये फ्यूचर में नहीं, ब्लॉकिंग नहीं है, राइट, सब प्रेजेंट में मिल जाएगा। ये मेन है, अवेट बोलता है कि मैं मेन के लिए रुक रहा हूँ, चलो मेन के अंदर चलते हैं, तो यहाँ पे गया, थ्री प्रिंट किया, अब ये फोर फ्यूचर में आएगा, राइट, तो अब इसके नीचे चला गया फाइव, ठीक है। अब रिजॉल्व के लिए मेन रुकेगा, ठीक है, इसके बाद ही, इसके बाद अगर ये होता है तो ही नीचे जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा। इसका मतलब अपना जेएस रुकेगा नहीं, आगे जाएगा, यानी सिक्स। क्लियर है? सो इससे क्लियर समझ में आया कि बेसिकली जब भी आप अवेट यूज़ करते हो, राइट, प्रॉमिस के साथ, तो यहाँ पे चीज़ें क्या हो जाती है, असिंक्रोनस हो जाती है। इसीलिए पहले वन, फिर डमी के अंदर गया, डमी के अंदर टू, ये प्रिंट इसलिए हो गया। अवेट इसके आगे मेन, तो मेन के अंदर घुसेगा, मेन के अंदर गया तो क्या मिला, थ्री, राइट, क्योंकि ये ब्लॉक तो कर कर नहीं रहा। रिजॉल्व यानी कि ये बेसिकली क्या है, सिंक्रोनस है, असिंक्रोनस है, फ्यूचर में आएगा, तो इसके लिए क्या नहीं रुक, इसके लिए इसको इग्नोर करेगा। ये फाइव, राइट, फाइव आएगा। जब ये इसका काम यहाँ पे ख़त्म, अब ये तो रुका, ये तो रिजल्ट फ्यूचर में आएगा, तो जो अभी होने वाला है वो काम हो गया, मेन वापस कहाँ पे आएगा, यहाँ पे। और अवेट बोल रहा है कि नहीं मैं आगे नहीं जाने दूंगा, नीचे इसका रिजल्ट आने दो, यानी फोर आने दो, तो इसीलिए ये वापस छोड़कर नीचे आया सिक्स, राइट। सो क्या मिला, वन, उसके बाद क्या मिला टू, फिर क्या मिला थ्री, फिर क्या मिला फाइव, फिर क्या मिला, क्या मिला सिक्स मिला, right. So one two three five six, उसके बाद फोर आएगा, राइट। यही हमें मिल रहा है यहाँ पे, ये देखिए one two three five six, right, four. तो ये समझ में आया कि बेसिकली अवेट असिंक्रोनस है, राइट। सो यहाँ पे क्लियर है अवेट क्या है, असिंक्रोनस काम कर रहा है, राइट, यानी कि कोड हम सीक्वेंस में नहीं कर पाए। असिंक्रोनस नहीं रहता तो कैसे जाता, वन रहता, डमी के अंदर गया टू रहता, राइट, फिर मेन के अंदर गया थ्री रहता, फिर फोर आता, फिर फाइव आता, राइट, फिर क्या आता आपका आ, क्या ये सिक्स सिक्स आता। सो ये एग्जैक्टली ऐसे जाना चाहिए था। ये क्या है, सिंक्रोनस। असिंक्रोनस कैसे काम किया, ये फोर का रिजल्ट बाद में आया फ्यूचर में, क्योंकि ये ब्लॉक कर रहा था, राइट। तो जो चलने वाला वो चल गया। यहाँ पे इसके लिए नहीं रुका, इसके लिए इसलिए नहीं रुका क्योंकि ये जो प्रॉमिस के अंदर अपना मेन जो प्रॉमिस है, जो जो रिटर्न कर रहा है, इसका रिजल्ट फ्यूचर में आने वाला है। ये सब जो है सिंक्रोनस है, इसीलिए जो चल सकता है चल गया, इससे बस सिंक्रोनस। और यहाँ पे ऐसा भी नहीं कि ये इस पर डिपेंड करता है, राइट, इसीलिए क्लियर है। इंटरव्यू में पूछ सकते हैं कि कैसे चल रहा है। चलिए एक दूसरा एग्जांपल देखते हैं। इसको मैं क्लियर कर देता हूँ और अपने कोड को कमेंट आउट करता हूँ यहाँ तक के लिए, या फिर इसको ऐसे ही रहने देते हैं। कॉपी कर लेते हैं और फिर यहाँ पे पेस्ट करेंगे, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा चेंज करते, ये तो प्रॉमिस रिटर्न कर रहा था ना मेन, इस प्रॉमिस के केस में असिंक्रोनस काम किया, तो क्या अगर प्रॉमिस रिटर्न नहीं करेगा तो भी असिंक्रोनस काम करेगा, ऐसा है, ये एक बार टेस्ट करेंगे हम। तो बेसिकली अब हम क्या करने वाले हैं, मेन के अंदर इसको थोड़ा सा साफ़ करेंगे, ठीक है, ये क्लियर कर देते हैं, और अभी क्या ये भी क्लियर कर देते हैं, और अभी के लिए ये भी क्लियर कर देते हैं, ठीक है, मेन डमी, राइट। अभी हम क्या करेंगे, मेन मेरा क्या करेगा, सिंपली जो भी है रिटर्न करेगा, लेट्स से यहाँ पे कुछ रिटर्न करेगा, ठीक है। अब और अपना जो डमी है बेसिकली ये क्या करेगा, कॉन्स्ट डेटा और बेसिकली मेन को कॉल करेगा, ठीक है। लेकिन मेन को कॉल करने से पहले इसके लिए वेट करेगा, ठीक है, रुकेगा, अब मेन के लिए रुकेगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, डमी को यहाँ कॉल कर रहा। अब ध्यान से देखिए, मेन मेरा प्रॉमिस नहीं है। अब मैं कंसोल लॉग करके देखता हूँ कैसे चलता है ये, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी समझ इंटरव्यू में पूछते हैं बहुत बार, और इसका फ्लो में समझ में आना चाहिए। तो डमी में गए, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कंसोल डॉट लॉग टू कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हम मेन में जाएंगे, मेन यहाँ पे है, console dot log let's say three कर देते हैं, राइट, क्लियर है। और हम यहाँ से रिटर्न क्या कर रहे हैं, फोर कर रहे हैं, ठीक है। और मेन जो है यहाँ पे आएगा, या और इसके बाद हम यहाँ पे फोर के बाद डेटा रिटर्न कर रहे हैं, डेटा प्रिंट कर रहे हैं, जो भी मेन रिटर्न करेगा, ठीक है, या जो भी मेन देने वाला है डेटा। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फोर हो गया, फाइव कर रहे हैं। अब इसका आउटपुट देखते हैं कैसे काम कर रहा है। रिफ्रेश, अभी देखिए one two three five four. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये अपना दूसरा केस है, इस केस में यहाँ प्रॉमिस नहीं है, ठीक है। पहले केस में प्रॉमिस था, तो अगर पहला जब जेएस भैया इस फाइल में आएंगे तो पहले बोलेंगे ठीक है तो डेफिनेशन है, डेफिनेशन है। अब यहाँ उनको फंक्शन मिला, उन्होंने रन कर दिया, फिर बोले चलो डमी के अंदर जाना है, डमी के अंदर गए, ये नॉन ब्लॉकिंग है और प्लस क्या सिंक्रोनस है, टू हो गया। अब उनको मिला मेन, मेन के अंदर गए, मिला थ्री, थ्री प्रिंट कर दिए। अब इनको क्या मिला, रिटर्न फोर, लेकिन रिटर्न फोर क्या आ गया, वेट है। तो ये क्या करेंगे, इससे जो भी रिटर्न हो रही है इसको बाद में देखेंगे, पहले क्या करेंगे बेसिकली ये इससे बाहर निकलेंगे, बाहर निकल के इन यहाँ पे ये क्या बता रहा है ये चीज़, ये फ्यूचर में आएगा, मतलब ये है टाइम टेकिंग और इसका रिजल्ट फ्यूचर में आएगा, ठीक है। और ये जेएस पे है तुरंत नहीं, इसको संभालेगा इवेंट लूप, ठीक है, और उनका जो भी ये जॉब क्यू मेन क्यू, ठीक है, ये सब संभालेंगे। तो ये बेसिकली जेएस पे इस पे काम नहीं करेंगे, यहाँ से वापस आएंगे और फिर क्या प्रिंट करेंगे फाइव। जब इसका रिजल्ट आ जाएगा, मतलब इसका रिजल्ट जैसे सेट टाइम आउट में इवन दो आप ज़ीरो देते हैं तो इसका मतलब थोड़ी तुरंत रन करेगा नहीं ना। तो बेसिकली जो भी आप वेट लगाते हैं ये हैंडल करता है इवेंट लूप और जॉब क्यू और आपको कॉल बैक क्यू जो भी है। तो यहाँ पर इस केस में जॉब क्यू हैंडल करेगा, क्यों? क्योंकि इसकी प्रायोरिटी हाई होती है और प्रायोरिटी वाली चीज़ जॉब क्यू में जाता है, वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं ना इवेंट लूप वाले में। लेकिन यहाँ पे देखिए अवेट लगते ही बेसिकली क्या है, इस फंक्शन के अंदर जो सिंक्रोनस है वही रन होगा, ठीक है, और बाकी चीज़ नहीं होगी। तो इसने क्या किया, ये फोर आएगा, रिटर्न होगा, लेकिन इसमें टाइम लगेगा, इसीलिए ये वापस गया, यहाँ पे फाइव प्रिंट हुआ, उसके बाद फोर यहाँ वैल्यू आया, और इसीलिए ये चीज़ कैसे चली, यहाँ पे असिंक चली, राइट। ये असिंक्रोनस चला, सिंक्रोनस चला, ये असिंक चला, है ना, ये फोर। सो फोर का रिजल्ट किसमें आया, फ्यूचर में आया, ठीक है। ये किसका कमाल है, अवेट का कमाल है। सो अवेट क्या ट्रीट करता है हर चीज़ को, असिंक्रोनस, चाहे वो प्रॉमिस हो चाहे नॉन प्रॉमिस हो, ठीक है। इसका रिजल्ट बाद में आएगा, इसीलिए यहाँ पे अपना नीचे नहीं जा सकता जब का इसका डेटा नहीं आएगा, इवन तो जीरो मिली सेकेंड भी लगे, राइट। ये भी जीरो मिली सेकेंड भी कुछ टाइम होता है ना, या वन पॉइंट जो भी मिली सेकेंड ले लीजिए, सेकेंड का कितना भी हिस्सा हो, लेकिन ये तुरंत उसका रिस्पॉन्स नहीं आएगा। इसीलिए जेएस अवेट देख के समझ जाता है कि ठीक है मेन के अंदर जो सिंक्रोनस है, जैसे कंसोल डॉट लॉग, ये इसका इस पर इस पर लिख दो, बाकी नीचे रिटर्न कर दो। यहाँ पर सबसे मज़े की बात क्या है, इवन दो फोर कह रहा है कि ये फोर छटपटा रहा है कि भैया मैं प्रॉमिस नहीं हूँ, मैं नॉर्मल हूँ, मैं नॉर्मल वैल्यू हूँ, कोई प्रॉमिस वैल्यू नहीं हूँ, फिर भी अवेट कर रहा है नहीं रुको तुम अभी रुको। अवेट मतलब कितना भी ये फोर छटपटा रहा है कि भाई मैं यहाँ पे आके बैठ गया हूँ, मुझे इसमें आ जाने दो, अवेट बोलता नहीं अभी जेएस लौट जाएगा, अगली बार जब हम करेंगे तब। तो यानी कि इसीलिए फोर यहाँ पे क्या आ रहा है, बेसिकली फ्यूचर में आ रहा है, है ना। तो अब फोर तो कह रहा है कि नॉर्मल है, लेकिन अवेट इसको आने नहीं दे रहा डेटा में, और कह रहा है कि नहीं नीचे का तब अवेट लग गया, मतलब क्या असिंक्रोनस फ्यूचर, और जेएस फ्यूचर के साथ डायरेक्टली डील नहीं करता, वो दे देता है थर्ड पार्टी को, राइट, यानी जो इनका अपना इवेंट लूप और ये सब है, और ये अपना काम से काम रखता है, तो चला गया फाइव पर। इवन तो मतलब जेएस बोल रहा है कि जेएस कह रहा है कि ठीक है अब तुम नॉर्मल वैल्यू है तो चलेगा, लेकिन अब मैं क्या कर सकता हूँ, अवेट लगा है, अवेट मुझे आने नहीं देगा तुम्हारा वैल्यू इधर, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ फोर आ, फोर खुद चल के भी आया एंबुलेंस पे, लेकिन फिर भी डेटा में फोर नहीं गया तुरंत पहले, क्योंकि ये फ्यूचर में आने जा, फ्यूचर में आने वाला रिजल्ट था, इसलिए टू के बाद मेन में गया, थ्री हुआ, थ्री यहाँ पे नहीं आया, ठीक है, थ्री के बाद सीधा फाइव पे गया, उसके बाद फोर बाद में आया, तो वापस जेएस भैया यहाँ पे है, ठीक है, अच्छा फोर आ गया, आ जाओ, फिर कंसोल डॉट लॉग में जेएस भैया ने फोर प्रिंट कर दिया। तो ये वापस यहाँ से रिटर्न हो गए, ठीक है, और वापस गए जो इस फंक्शन, ये मेन किसने कॉल किया था, डमी ने, और डमी किसने कॉल किया था यहाँ ग्लोबल में, तो यहाँ पे गया फिर फाइव, इसीलिए one two three five four. So I hope ये आपको समझ में आया होगा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगले एग्जाम्पल में हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, इसको वापस कॉपी करते हैं, ठीक है, और बस मेन मकसद है समझना इस वीडियो में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम आपका। अब ये देखिए बेसिकली यहाँ पे सारा चीज़ सेम रहेगा, अब बस अवेट नहीं रहेगा, ठीक है। तब ये कैसे काम करता देखते हैं, राइट। अब इसको वापस प्रिंट किए यहाँ पे, अभी देखिए one two three four five, यानी कि अब एग्जैक्टली सही चला है ना, क्योंकि यहाँ पे कुछ रोकने वाला नहीं था। मतलब बेसिकली इसका मतलब अवेट क्या है, इसको रोक के रख रहा था, है ना। अब यहाँ पे देखिए ये वन हुआ, डमी के अंदर गया भैया, टू हुआ जेएस भैया मेन के अंदर गए, थ्री, और बेसिकली ये रिटर्न हो जाता लेकिन अवेट नहीं लगा है, ठीक है, इसलिए रिटर्न तुरंत हो गया। और यहाँ पे डेटा में साइन हुआ, डेटा में फोर आया, फिर फाइव, राइट, क्योंकि इसके नीचे और कुछ था नहीं, है ना। तो बेसिकली अगर आप इसके अंदर अवेट लगाते हैं तो ये सारा इस ये जो भी कंसोल डॉट लॉग है स्ट्रेट फॉरवर्ड ये तुरंत हो जाएगा, बाकी रिटर्न चीज़ यहाँ पे आएगी लेकिन फ्यूचर में आएंगी, इस पर साइन होगी। क्यों? क्योंकि अवेट ऐसे ही काम करता है। तो ये था सिनेरियो थ्री। ये सिनेरियो वन था जिसमें हमने यूज़ किया प्रॉमिस, सिनेरियो टू हमने किया प्रॉमिस हटाया, सिंपल यूज़ किया, लेकिन यहाँ पे हमने अवेट यूज़ किया यहाँ पे जैसे पहले सिनेरियो में किया था। इस केस में कोई प्रॉमिस नहीं, कोई अवेट नहीं, सिर्फ असिंक फंक्शन। तो इसका मतलब असिंक होने से कोई मतलब नहीं है, even though async promise return करता है लेकिन इसके अंदर की चीज़ें सिंक्रोनस रन कर रही है, ठीक है। If no await keyword then body of async function will run line by line, यानी इन सीक्वेंस या फिर और सिंक्रोनस, ठीक है, समझ गए। तो ये था सिनेरियो थ्री और I hope आपको ये समझ में आया होगा। बेसिकली इंटरव्यू क्वेश्चंस में पूछते हैं तो सोचा थोड़ा डील कर ले इसके साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। Thank you so much, bye bye.